हेलो व्यूवर्स, जाइका इंडिया का यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे पेपर टर्मरिक मिल्क यानि की काली मिर्च और हल्दी का दूद आप सभी जानते हैं के हल्दी और काली मिर्च हमारी सेहत के लिए कितनी फाइदे मन है और इन दोनों को मिला कर जब इसका सेवन किया जाए तो इसके फाइदे और भी बढ़ जाते हैं तो चलिए सुरू करते हैं डेली और विकेंड स्पेसेल ले सिपीस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें तो सबसे पहले किसी बरतन में एक कप फूल क्रीम दूद एट करेंगे और हाइफ लेम पर इसमें कुबाल आने देंगे हाइफ लेम पर एक उबाल आने के बाद गेस की फ्लेम को लो कर देंगे और इसमें एट करेंगे एक चोधाई टीस्पून काली मीच पाउडर साथ ही में एट करेंगे एक चोथाई टीस्पून हल्दी पाउडर एक चुटकी नमक एट कर देंगे और इस टेज पर हम इसमें एट करेंगे एक टीस्पून चीनी दिखें यहाँ पर चीनी बिल्कुल ओप्सनल है अगर आप ना एट करना चाहें तो इसे स्किप कर सकते हैं अच्छे से मिक्स कर लेंगे और लो फ्लिम पर इसे पकने देंगे जिसे कि मैंने आपको पहले भी बताया के हल्दी और काली मिच का सेवन साथ में करने से बहुत से फाइदे होते हैं हल्दी और काली मीच के इस मिसरन का रोज सेवन करने से ये खून को साफ करके तवचा की खराबियों को दूर करता है खास तोर पर पेट के गेस की समस्या में ये मिक्स्चर बहुत ही फाइदे मन है जोणों के दर्द और मास पेसियों की जकड़न जैसी समस्याओं को दूर करने में भी ये बहुत ही लापकारी है तो मैंने इसे लो फ्लेम पर 2-3 मिनिट के लिए और पका लिया है और अब हम गेस की फ्लेम को ओफ करके इसे सव कर लेंगे और सव करतवक गानिशिंग के लिए हम इसमें थोड़ा सा काली मिश का पाउडर रेट करेंगे वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेर और कॉमेंट करें चैनल पर नए है तो मेरी आपसे हमबल रिक्वेश्ट है के एसी ही आसान, यूनिक और हेलजी रेसिपीज के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं फिर मिलेंगे जाईका इंडिया का यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए गुड़ बाई